जय हिंद दोस्तों, आज हम आपकी स्टडी के बारे में बात करेंगे। देखो, एग्ज़ाम में अटैम्प्ट करने के लिए अच्छा स्कोर आपको एक दिन नहीं बल्कि एक साल की मेहनत की ज़रूरत पड़ती है, तब जा कर के हम एग्ज़ाम को बहुत अच्छे तरीके से अटैम्प्ट करके एक अच्छे मार्क्स को क्वालिफाई कर लेते हैं। उसी तरह से अगर आप एक दिन में वर्ड्स की मीनिंग को याद करोगे तो सिर्फ भूल जाओगे। एक दिन में सिर्फ उसके बारे में समझो कि हम इसे याद कैसे करें, दूसरे दिन फिर स्टार्ट करो हम इसको लिखें कैसे, और इसी तरह से डेली इनके बारे में बात करो, उसको अपने माइंड में सेव करो। एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा कि वर्ड की मीनिंग आपके साथ चली जाएगी, आपके माइंड में ज़रूर सेव हो जाएगी। फिर आप एग्ज़ाम हो या फिर कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें हंड्रेड टेन परसेंट क्वालिफाई करके अचीवमेंट ला सकते हैं। और यही सबसे अच्छा तरीका है वर्ड्स की मीनिंग को समझने का या फिर किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करने का। हमारा पहला वर्ड है कैप्टिवेट। इसका मीनिंग होता है बंदी बनाना और इसका synonyms होता है चार्म और फैसिनेट। देखो, कैप्टिवेट का मीनिंग होता है बंदी बनाना, synonyms होते हैं चार्म और फैसिनेट। अब इसके trick को ध्यान सुनो। तो मैंने कैप पहना करके, एक व्यक्ति था उसको कैप पहना करके एक्टिवेट कर लिया, यानी कि बंदी बना लिया। कैप यानी कि टोपी पहना करके क्या किया, एक्टिवेट करके बंदी बना लिया, तो कैप्टिवेट आ गया, बंदी बनाना। चार्म, अब चार्म का मतलब क्या होता है, आराम से बंदी बना लिया। चार्म यानी आराम से बंदी बना लिया। और फैसिनेट, फैसिनेट मतलब होता है इंटरनेट पर उसे मैंने फंसा दिया, जिसे मैंने बंदी बना दिया, इंटरनेट पर फंसा दिया। तो फैसिनेट इंटरनेट से फंसा दिया, चार्म आराम से, और कैप्टिवेट मतलब कैप से एक्टिवेट कर लिया। अब trick को समझें, कैप से एक्टिवेट कैप्टिवेट, चार्म आराम से, फैसिनेट इंटरनेट पर फंस गया। ठीक है, इसका मीनिंग क्या होता है, बंदी बनाना। नेक्स्ट वो देखेंगे कंप्राइज, मीनिंग होती है समावेश करना, और इसका synonyms देखें इंक्लूड और कंटेन। इंक्लूड और कंटेन कंप्राइज के synonyms हैं, जिसकी मीनिंग होती है समावेश करना। अब इसके trick को सुने। <coughs> कम प्राइस में, कम प्राइस में मैंने बहुत सारे सामान को, बहुत सारे सामान को इंक्लूड कर लिया, कंटेन कर लिया, समावेश कर लिया कम प्राइस में। तो कम प्राइस में समावेश कर लिया, इंक्लूड कर लिया और कंटेन कर लिया, इकट्ठा कर लिया, तो समावेश करना। अगला वर्ड देखेंगे कंकर, मीनिंग होती है मिलना जुलना। इसका synonyms होता है अप्रूव और एग्री।
अर्थात मैं ईश्वर के कण कण से एग्री हूं क्योंकि उन्होंने प्रूव कर दिया है कि जीवन सत्य है। तो ईश्वर के कण कण से एग्री हूं, उन्होंने प्रूव कर दिया है। मिलना जुलना। अब इसके trick को सुनो, कण कण यानी कि कणकर, अप्रूव यानी कि प्रूव कर दिया है, और एग्री मतलब कि एग्री, तो मिलना जुलना। तो कनकर मीन्स क्या होता है? मिलना जुलना। इसके synonyms क्या है? अप्रूव और एग्री। अब नेक्स्ट वर्ड देखेंगे कंस्पिशियस। देखो कंस्पिशियस विशिष्ट, प्रोमिनेंट और ऑब्वियस। इसका कोई trick नहीं है मेरे पास। कंस्पिशियस का मतलब क्या होता है? विशिष्ट, और इसका synonyms सुने, प्रोमिनेंट और ऑब्वियस। ऑब्वियस मतलब क्या होता है? विशिष्ट रूप से, ऑब्वियसली कहते हैं। और प्रोमिनेंट यानी पहले से जो परमानेंट था, विशिष्ट था, ठीक है ना, तो प्रोमिनेंट हो गया। अब कन्फ्यूशियस को याद करो आप, कन्फ्यूशियस को आपको याद करना है जिसे कहते हैं विशिष्ट, इसे क्या कहेंगे? विशिष्ट कहते हैं। अगला वर्ड देखें इसके साथ, कंटेम्प्ट मीनिंग होती है अपमान, स्कॉर्न और डिसगार्ड। कंटेंट का मीनिंग होता है कंटेम्प्ट, मीनिंग होती है अपमान, स्कॉर्न और डिसगार्ड। अब मेरे trick को सुने, मैंने एग्जाम को कंटेम्प्ट, अटेम्प्ट मतलब क्या होता है? ग्रहण मतलब कि देना, अटेम्प्ट करना। मैंने एग्जाम को क्या किया? अटेम्प्ट नहीं किया, कंटेम्प्ट आ गया जिससे अपमान हो रहा है। एग्जाम को मैंने अटेम्प्ट नहीं किया तो कंटेम्प्ट आया, अपमान हो रहा है। डिसगार्ड, अब इसका सबसे अच्छा trick सुने ध्यान से। देखो गार्ड जो होता है, गार्ड मतलब होता है सम्मान, जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं वो सम्मान से एंट्री कराते हैं, तो डिसगार्ड मतलब अपमान से, गार्ड मतलब सम्मान से और डिसगार्ड मतलब अपमान से। एक ही वर्ड है स्कॉर्न, इसको आप याद करो। अगला trick, अगला वर्ड देखें कंट्रेडिक्ट, मीनिंग होती है खंडन, कॉन्ट्रेडिक्ट खंडन, डिने और अपोज। इसका trick नहीं है, बहुत आसान वर्ड है ये कॉन्ट्रेडिक्ट, अर्थात कॉन्ट्रैक्ट को लेकर उसने डिक्ट कर दिया यानी खंडन कर दिया, तोड़ दिया। क्या लेकर? कॉन्ट्रैक्ट को लेकर डिक्ट कर दिया यानी कॉन्ट्रेडिक्ट खंडन। इसका synonyms होता है डिने, डिने और अपोज, इसके क्या है? synonyms हैं। तो अपोज, डिने, इनका मीनिंग क्या होता है? खंडन करना। लास्ट वर्ड देखें कंट्रेरी, कंट्रेरी विरोध, डिसमिलियर, कन्फ्लिक्टिंग। अब जो कंट्रेरी, जो अन्य कंट्री के लोग हैं वो विरोध कर रहे हैं। कंट्री से क्या याद रहेगा? कंट्रेरी, एक कंट्री के लोग दूसरे कंट्री के लोग विरोध करते हैं, है ना। तो कंट्रेरी विरोध, डिसमिलियर क्योंकि वो सिमिलर नहीं है, डिससिमिलर हैं, इसीलिए तो विरोध कर रहे हैं।
अन्य कंट्री के लोग विरोध इसलिए कर रहे हैं क्योंकि डिसिमिलियर हैं, अलग अलग हैं। तो डिसमिलियर मतलब क्या हो गया? विरोध। आपको एक वर्ड याद करना है कन्फ्लिक्टिंग। कन्फ्लिक्टिंग मतलब होता है विरोध। तो देखो कंट्रेरी हमारा कंट्री से हो गया, डिसमिलियर मतलब हो गया सिमिलर नहीं है, और यही वर्ड आपको याद करना है कन्फ्लिक्टिंग। कन्फ्लिक्टिंग मीन्स होता है विरोध करना या फिर विरोध, और कंट्रेरी मतलब होता है विरोध और डिसमिलियर मीन्स होता है विरोध।
Please like, share and subscribe and comment this video.